उदैपूर हत्याकांड में राश्ट्र हनुमान दल का तीखा बयान राजस्थान के उदैपूर में एक टेलर की मंगलवार को बेरहमी से हत्या कर दी गई जिससे पूरे देश में लोगों की नाराजगी साफ दिखाई दे रही है जिसका असर बरेली में भी देखने को मिल रहा है राश्ट्र हनुमान दल के जिलाध्यक्ष दौरा राश्टपती के लिए ग्यापन सौपा गया जो भी हत्यारे है तत्काल फासी की सजद सजा दी जाए साथी परिवार को सुरक्षा पृदान की जाए परिवार के एक विक्ति को सरकारी नौकरी दी जाए और 50,000 रुपे मुआवजे की मांग भी रखी है साथ ही ये चेतावनी दे दी है कि यदि ऐसा नहीं किया गया तो राश्र हनुमान दल की प्रतेग प्रदेश में जिले में तहसील में सडकों पर उतर कर प्रदर्शन करेंगे क्या नाम है आपका? दीपक पाठा मामला ये है कि देखिए हम लोग आज राश्री हनुमान दल और अखंड भारत गोरो ट्रश्ट के लोग यहां पर खटे हुए है जैसा कि 28 तारीक को उदैपुर राहिस्थान में एक तेलर की हत्या कर दी गई और उसने केवल एक पोश्ट की थी कि हम नुपुर सर्मा के समर्थक हैं और नुपुर सर्मा का बबाल जो है वो काफी दिनों से देश के अंदर चल ला है उसने जो भी कहा वो सत्य कहा है उसने जो सत्य कहा है वो उनकी कुरान में भी लिखाई है कुरान में लिखा है कुरान को आप पवित्र मानते हैं तो उसमें जो लिखा है वो सत्य है और उस सत्य को एक्सेप्ट करे हम मुसलिम समाज के लोगों से ये कहते हैं जो आपकी किताब में लिखा है उसे आप accept करना सीखिए जो सत्य है उससे मूँ मत चड़ाईए और जो सत्यता है उसको पूरा समाज, पूरा हिंदुस्तान, पूरा वर्ड देख रहा है और जिस जयादी तरीके से उसकी हत्या की गई कनईया कुमार की जो सत्य है उसको उसने क उसकी जो हत्या की गई है उसके बिरोद में आज सारे लोग यहां इखटे हैं और हम लोग मांग करते हैं कि जिन जयादियों ने इस घटना को अन्याम दिया है उनको ततकाल फासी की सजा होनी चाहिए और उनके परिबार को 50 लाग रुपए का मुआपजा और एक व्यक्ति को सरकारी नोकरी और इस तरीके की अगर आगे घटनाए हुई तो राश्टी हनुमान दल परिबार उन चयादियों को यह चेतावनी देता है कि अब खून का बदला खून होगा सफाई सबका हक है अब केमिकल बेस्ट फ्लोर क्लीनर से घबराना हुआ बंद हमें है आपकी सुरक्षा का ध्यान फोना लाया है बिना केमिकल का फ्लोर क्लीनर सफाई की प्रायोरिटी के साथ कई आकरशक कलर में और मनमोहब खुश्बू के पितारे के साथ जो आप भुला ना पाए और हर पल दे ताजगी का एहसास, तो आज ही घर लाईए फोना फ्लोर क्लीनर, कांटेक्ट करें, 9897066784, या इमेल करें,